sujikahalwa तो आपने बहुत बार खाया होगा, लेकिन एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऑयल गरम करके उसमें डाली है हमने हरी इलायची। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी सूजी। यहाँ मैंने ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ली है। फिर हम इसे भूनेंगे। अब हम इसके अंदर टू टेबल स्पून बेसन को ऐड कर देंगे और उसे मिलाते हुए हम भून लेंगे, जब तक कि बेसन की स्मेल ना आने लगे और इसका कलर ना चेंज हो जाए। हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए, बेसन और सूजी लगभग भुन चुके हैं और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब हम इसके अंदर यहाँ पर ऐड करेंगे चीनी और साथ में जाएगा पानी। आपको मीठा जैसा पसंद हो आप उसके अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा चीनी कर सकते हैं। बस अब हमें पानी ऐड करने के बाद ध्यान रखना है, इसे बहुत अच्छे से चलाना है, वरना इसके अंदर लम्स बन जाएंगे। और हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो भी रखना है। ये देखिए, लगभग दो से तीन मिनट में ये हमारा हलवा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो आप इसके अंदर वो ऐड कर दीजिए और इसे मिलाएंगे। ये हमारा हलवा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।